नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Samsung Galaxy A52s 5G vs Oppo Rano 5 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Galaxy A52s 5G में 6.3 इंच जबकी Rano 5 Pro 5G में 6.29 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है विट की बात करें तो Galaxy A52s 5G में 2.96 इंच जबकी Rano 5 Pro 5G में 2.88 इंच की विट मिलती है जो की Galaxy A52s 5G से कम है बात करें थिकनेस की तो Galaxy A52s 5G में 0.33 इंच जबकी Rano 5 Pro 5G में 0.3 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Galaxy A52s 5G में 189 ग्राम्ज जबकि Rano 5 Pro 5G में 173 ग्राम्ज का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Galaxy A52s 5G में 6.5 इंचर जबकि Rano 5 Pro 5G में 6.55 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio Galaxy A52s 5G में 84.9 प्रतिशत जबकि Rano 5 Pro 5G में 88.6 इंचर प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Galaxy A52s 5G में 405 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Rano 5 Pro 5G में 402 पिक्सेल प्रति इंचर मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशता है की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Galaxy A52s 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, माक्रो कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है और Rano 5 Pro 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में mono camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो दोनों phone में 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Galaxy A52s 5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते है और Rano 5 Pro 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 6 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Galaxy A52s 5G में Adreno 642L जबकी Rano 5 Pro 5G में Mali G77MC9 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Galaxy A52s 5G में Qualcomm Snapdragon 778G और Rano 5 Pro 5G में MediaTek Dimensity 1000 Plus MT6889Z मिलता है बात करें RAM की तो Galaxy A52s 5G में दो variant देखने को मिलता है जिसमें 6 GB 8 GB की RAM मिलती है जबकी Rano 5 Pro 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Galaxy A52s 5G में दो variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 128 GB की storage मिलती है जबकी Rano 5 Pro 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो Galaxy A52s 5G में up to 1 TB जबकी Rano 5 Pro 5G में नहीं है ओपरेटिंग सिस्टम दोनु फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी Galaxy A52s 5G में 4500 mAh जबकी Rano 5 Pro 5G में 4350 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो Galaxy A52s 5G में 3 colors जबकी Rano 5 Pro 5G में 2 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Galaxy A52s 5G में 2 variant देखने को मिलते है जिसमें की 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 39,999 रूपीज 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 37,499 रूपीज में मिलता है और बात करें Rano 5 Pro 5G की तो उसमें एक ही variant मिलता है जो की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 32,490 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं Prams and Gons यानि की फाइदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy A52s 5G में 6 फाइदे और शून्य नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें OPPO Rano 5 Pro 5G की तो उसमें 4 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो Display में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम Same Price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें, Samsung Galaxy A52 है, जो की 23,499 रुपे में मिलता है, दुसरा Samsung Galaxy A72 है, जो की 34,999 रुपे में मिलता है, तीसरा OnePlus 9R है, जो की 49,999 रुपे में मिलता है, और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S25 5G है, जो की 47,999 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना